अम्रोहा ठाना देहाद राखचेतर के गाउं विक्ट्मी में कक्षा 10 के चातर की गला घुट कर हतिया बताया जा रहा है कि भानू ने स्कूल में मोबाइल को लेकर हुए जगड़े का बद्ला लेने के रिए वरुन की हप्या की है जिसे पुलिस ने गिरफतार कर लिया है पता दे अमरोह जनपत के थाना देहाद छेतर के गाउं दिखनी के रहने वाला ग्यारवी कक्षा के छातर वरुन अपने दोस्त भानू के साथ भर से गया था लेकिन घर नहीं लोटा उसके परिवार वालों ने काफी खोज की लेकिन कोई सखलता नहीं मिली जिसके बाद वरुन के तलाश में नाकाम परिवार वालों ने थाना अमरोह देहाद पुलिस को जानकारी दी थाना अम्रोहा देहा पुलिस ने पूरे मामले की तपीश शुरूपी तो भानू नाम के उसके सहपाठी को हिरासफ में ले लिया जिसकी बात पता लगा कि भानू वरुन के साथ कच्छा 11 में अम्रोहा नगर के साइंग बाबा स्कूल में पढ़ता था किसी बात को लेकर दोनों में जगडा हुआ था जिसके बात से भानू वरुन से बदला लेना चाहता था आज भानू ने वरुन को उसके घर से बुलाया और गाउं के बाहर ले जाकर भानू ने वरुन के रसी से गला दबाकर हत्या कर दी हत्या के बात भानू घर से फरार हो ग किसके लोगे उसमें जो अभानुनाम का चीग अमबर्गुडगा वह लुटाए पर उटाए पापाने तो बोला कि पर उटाए नूबरू तो गहर है में डूडी पहूं कंपनी में पूले ठीक है मैं सामकुजाय का बात करा हूँ और वह बॉला कि ऑन ठीक है सामकुबात करा तो बात में लगों 11 या 11.30 बॉला का है आया हमारे गाला आयकर बढ़के से मिला है जहां पर खड़े तहीं है जायकर उन्होंना बात करी है फिर वह लड़का घर को आई आए घर भी वो तीन बजे फिर आया था नमकलोंगा था तीन बजे नहीं से ले गया है लिवाय के घर थारा वाद का नहीं आरा जहिए वसके पात करने पात है खोले ठीग है उस्से बात में हम ने पूंछे हैं हमने पूंचे और पहुछक तो बॉला है तो कर दो से पापा को लेकर जगड़ा चहुआ जिसमें की एक छात्र ने दूसरे चात्र को गर से बाहर बुलाया और वहाने से उसके घर के पीछे ले जाकर तार से गला दबाकर उसकी अत्या कर दी जब मरतक चात्र गड़ नहीं पहुंचा तो उसके परिजनों उसकी तलाश की पुलिस को शिकायत की पुलिस ने तत्परता पूरवक कारेवाई करते वे आरोपी चात्र है उससे पूछताज की और उसकी निशान दही पे शव को बरामत किया है इसमें पुलिस ने शव को में लेकर पोस्ट मॉटम हेतु बेज दिया है और जो आरोपी छात्र है उसे एरासत में लेकर पूछताज की जा रही है आगे कारी वह इसमें की जा रही है भी